पस्ची में यूपी में दनादन एंकाउंटर किये जा रही हैं यूपी में बदमाशों की शामत आ गई है और पुलिस अपराध्यों का क्राइम रिकोर्ट खंगाल कर निशाना बना रही है शरिवार को बुलंग शहर में डिबाई और कोटवाली देहाद पुलिस की बदमाशों से मूठपेड हो की जिसमें 25-25 हजार की तीन बदमाशों के पैर में गोली लगी है पुलिस ने घायल बदमाशों को जीला अस्पतार में भरती करवाया है बदमाशों के कबदे से दो बाइक, दो तम्मंचे, कई जिंदा कार्तूस और खोका बरामत किया गया है घायल भुरा पर तेज और नईम पर साथ एफायार दर्ज बताई जा रही है बुलंच शहर पुलिस की गोली पैर में लगने पर घायल हुए ये 55,000 पे के इनामी बदमाश भुरा नईमुदीन और नरूदीन है जो आज तड़के अपने दो अन्यसात्यों के साथ हत्यारों से लैस होकर बाइकों पर सवार होकर बुलंच शहर के डिबाई कोतवाली शेत्र में किसी संगिन वार्दात को अंजाम देने जा रही थे तब ही डिबाई पुलिस को इसकी भनक लग गई पुलिस को देख बदमाशों ने पुलिस पर फाइरिंग करनी शुरू कर दी पुलिस ने भी फाइरिंग की और दोनों तरफ से मुठवेड के दोराण चली गोलियों में से एक एक गोली भुरा और नईमूदीन के पैर में लग गई जीने जिबाई पुलिस ने गिरफतार कर लिया मगर तीन बदमाश चक्मा दे कर फरार हो गे लेकिन दो घंटे बाद ही डिबाई पुलिस को चक्मा दे फरार पुलिस ने फरार बदमाशों को पकड़ने के लिए धर पकड़ तेज कर दी है और उने जल्द पकड़ने का दावा भी कर रही है पुलिस पीछा करती हुई मंडी चेतर में पुना एक मुडवेड हुई है और उस मुडवेड में भी एक बदमाश को गोली लगी है तीनों बदमाशों का इलाज कराया जा रहा है इन बदमाशों पे 25 जार रुपए का इनाम था और कुछ बदमाश अभी भागे हुए है जिनकी तलाज जा रही है कौम इंटी जारे ये बेल आइकन को क्लिक करें हमारी चैनल को लाइक, शेर आड़ सब्सक्राइब करें धन्यवाद